Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज हम लोग pharmacology का चैप्टर नंबर थर्ड का लेक्चर नंबर थर्ड, जो कि लास्ट लेक्चर है, ठीक है ना। Drug used in glaucoma. तो glaucoma क्या होता है? कुछ खास नहीं है। हमारी जो ऑप्टिक नर्व होती है, अगर आंख का डायग्राम और आंख की एनाटॉमी तुम्हें याद है फर्स्ट ईयर की, तो सिंपल से यहाँ पे हमें कॉन्सेप्ट एक ध्यान रखना है कि होता क्या है कि हमारी जो ऑप्टिक नर्व होती है वो क्या होती है, डैमेज होती है। एक तो ये बात पक्का याद रखनी है, ऑप्टिक नर्व क्या होती है, डैमेज हो जाती है। होता क्या है, glaucoma is a group of eye disease. हम कह सकते हैं कि ये एक आई डिजीज का ग्रुप होता है, ग्रुप ऑफ आई डिजीज होती है। कई सारी वजह होते हैं, कई सारे कारण होते हैं that can cause vision loss, जिसकी वजह से फाइनली क्या होती है, आंखों की रोशनी चली जाती है, and blindness by damaging the nerve in the back of your eye called optic nerve. तो इसका ध्यान रखेंगे कि होता क्या है, पीछे की जो ऑप्टिक नर्व होती है वो फाइनली क्या होती है, डैमेज होती है। उसकी डैमेज होने की वजह क्या होती है वो अभी हम देखेंगे, ठीक है ना। तो ये एक तरह से ग्रुप ऑफ डिजीज होता है और पीछे की नर्व डैमेज हो जा रही है, खेल खत्म, इससे ज्यादा कुछ नहीं। It is also defined as the progressive optic neuropathy. Progressive बढ़ती हुई है ना, समय के साथ बढ़ती हुई, अगर इसको स्टार्ट हो गई है तो काम इसको रोका नहीं तो प्रोग्रेसिव है ऑप्टिक न्यूरोपैथी, है ना। जो आंख ऑप्टिक मतलब जो आंख का जो न्यूरॉन सिस्टम है वो क्या हो रहे हैं हमारे, डैमेज हो जाएंगे, which damages optic nerve. Finally क्या करती है, जो न्यूरोपैथी है एक न्यूरॉन्स की डिजीज कंडीशन है, डिजीज कंडीशन है जो फाइनली डैमेज कर देगी हमारी क्या, नर्व को। अगर हम गौर से देखें या कभी तुम लोगों ने देखा हो कि कुछ लोग कुछ ऐसे दिखाई पड़ती हैं आंखें जिनकी, ये तो है हमारी हेल्दी। glaucoma वाले की जो सफेदी होती है आंख में वो बिल्कुल बीचा बीच में पाई जाती है, और जो मोतियाबिंद होता है वो पूरी आंख पे आ जाता है। ये डिफरेंस है मोतियाबिंद का और glaucoma का, ठीक है ना। ये होता है तुम्हारा क्या, पूरी आंख पर, और ये होता है बीचा बीच में, कुछ इस तरीके से आंख दिखाई पड़ती है। अब glaucoma के टाइप्स की बात करें अगर, तो एक होती है कॉन्जेनिटल, पैदाइशी होगी, बचपन से होती है। एक होता है प्राइमरी glaucoma. ये दो टाइप के होते हैं, ओपन एंगल और क्लोज्ड एंगल glaucoma. प्राइमरी मतलब होती है कि नहीं वजह उसे, रीजंस कई बार समझ में नहीं आते हैं, ठीक है ना। और सेकेंडरी glaucoma क्या है, कई बार हमने लेंस लगाया आंख में, या ट्रॉमा हुआ, या स्टीरॉयड हमने खाए हैं, उसकी वजह से जब हो जाता है तो वो क्या होता है, सेकेंडरी glaucoma होता है। और एक होता है हमारे पास एब्सोल्यूट glaucoma, जिसके अंदर धीरे धीरे आकर के मतलब एक टाइम वो होता है जब कंप्लीट ब्लाइंडनेस हो जाती है, ठीक है ना। अब यहां पर देखो जो glaucoma है ना, ओपन एंगल क्लोज्ड एंगल, इसका क्या मतलब है इसको समझते हैं। अब देखो पहले glaucoma का समझ लें, glaucoma है क्या। glaucoma, glaucoma एक्चुअली होता क्या है, ये आंख देखी है, आंख का डायग्राम देखा होगा इस तरीके से, और मेरे ख्याल से मेरे पास कुछ और भी है यहाँ दिखाने के लिए, जिसको कि हम पहले पढ़ लेंगे थोड़ा सा तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। ये देखो श्लैम ऑफ श्लैम कैनाल होता है। श्लैम कैनाल क्या होता है, यहां से क्या होता है, आंख का जो एक्वस ह्यूमर होता है आंख में आगे पीछे होता है विट्रस ह्यूमर। आंख के दो वो हो जाते हैं डिपार्टमेंट, एक ये लेंस इस टाइप से ना, तो ये पीछे वाला ये आगे वाला। तो होता क्या है, यहां से ना ये सी-, आ, क्या कहते हैं, एक्वस ह्यूमर जो हमारा फ्लूइड होता है वो निकलता रहता है और वो निकल करके श्लैम ऑफ कैनाल से बाहर आता रहता है। ये जब तक प्रॉपर कंडीशन चल रही है तब तक कोई दिक्कत नहीं है कॉर्निया ऊपर की, लेकिन होता क्या है, किसी वजह से ये जो श्लैम ऑफ कैनाल होता है ये ढक जाता है, ठीक है। तो यहां पर क्या होता है फिर, आ, जो, आ, ये होता है आंख के अंदर ना आगे पानी जमा होने लगता है। उस पानी की वजह से फाइनली होगा क्या, देखो यहां बातें समझ में आएंगी अभी। उस पानी की वजह से ये देखो यहां पर ये आगे आकर के क्या इकट्ठा हो गया, ये पानी इकट्ठा हो रहा है ये, ठीक है ना, ये बाहर नहीं निकल पा रहा है, ठीक है। ड्रेनेज कैनाल ब्लॉक्ड हो गई है, इसकी वजह से ना ये आंख पे प्रेशर लगता है और ये प्रेशर पीछे की तरफ जाता है। प्रेशर कहां जाता है, ये पीछे की तरफ, जिसकी वजह से ये जो ऑप्टिक नर्व है जहां से हमारी नसें आ रही हैं जो दिमाग की तरफ जाती हैं, ये high pressure damages optic nerve, ये नर्व्स हमारी क्या होती हैं, फाइनली डैमेज हो जाती हैं। फिर हमको जो भी हम आगे से कुछ, जब ये डैमेज हो गई हैं तो कुछ चीज आगे आगे, आगे से रोशनी आ भी रही है तो ये यहां से सेंसेशन को हमारे दिमाग तक नहीं पहुंचा पाती है और हमारा दिमाग उसको नहीं इंटरप्रेट कर पाएगा। अब समझते हैं यहां पर कि देखो ये कैनाल था, कैनाल ऑफ श्लैम, जिससे कि एक्वस ह्यूमर ड्रेन, ड्रेन मतलब बाहर निकलता है। अब कुछ कंडीशन में क्या होता है, drainage is partially blocked causing increased IOP, IOP मतलब इंट्राऑक्यूलर प्रेशर। जब आयरिस हमारी कुछ इस तरह से रहती है, लेंस के ऊपर रहती है, ठीक है ना, तो यहां पर क्या है, ये सस्पेंसरी लिगामेंट है। Aqueous humour is formed by the ciliary epithelium. Aqueous humour कौन बनाता है, सीलियरी एपिथेलियम। सीलिया के ऊपर जो एपिथेलियम होता है, वो एपिथेलियम बात समझ में आती होगी, एपिथेलिया क्या होता है, फर्स्ट ईयर में पढ़ चुके हो, इसके ऊपर की परत होती है, यहां से एक्वस ह्यूमर बनता रहता है और यहां से निकल के बाहर जाता रहता है। अब होता क्या है, आयरिस कुछ इस तरीके से है। अब यहां पे जब आयरिस खुली हुई है इस टाइप से, तो हम देख सकते हैं ये है ओपन एंगल, ठीक है ना। लेकिन जरा यहां देखो गौर से, आयरिस का साइज थोड़ा सा बढ़ गया है, आयरिस का साइज थोड़ा सा बढ़ गया है। अब यहां पर हुआ क्या है, in angle closure glaucoma the iris has bulge forward. Bulge मतलब आगे की तरफ थोड़ी सी बढ़ जाती है, forward to narrow and partially block the drainage angle. जो ड्रेनेज एंगल होता है, ठीक है ना, ये क्या हो गया, अब ये ड्रेनेज एंगल, ये यहां से जाकर के ये वापस लौट रहा है, तो ये चीज यहां पे क्या हो रही है, ब्लॉक सी हो रही है। तो या फिर आगे निकलेगा भी तो बहुत छोटा रास्ता आगे से निकल के जाने के लिए। तो ये क्या हो गया, नैरो एंगल, बहुत छोटा एंगल है, और यहां पर क्या है, ओपन एंगल है, बड़ा एंगल, यहां पर ये बढ़ गया काफी ज्यादा, ठीक है ना। तो इस तरीके से क्या है ये, अब देखो ये जब आगे आ जाएगा धीरे से, है ना, तो क्या होगा कि आंखों के आगे क्या आएगा, सफेदी जैसी आना स्टार्ट होगी, ठीक है। आगे आते पानी भर जाता है उसमें, तो उसकी वजह से सफेद सफेद सा आने लगता है। अब अगर हम बात करें तो ये हो गया हमारा ओपन एंगल और ये हो गया मेरा एंगल क्लोजर। क्लियर है, बहुत ज्यादा अंतर नहीं है दोनों में। अब देखो ये चीज मार्क कर लेंगे, इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन भी आएगा। एट्रोपिन इज कॉन्ट्राइंडिकेटेड, एट्रोपिन तो लेना ही नहीं है बिल्कुल। Atropine has relax the ciliary muscle, ciliary muscle को रिलैक्स कर देता है, कॉजिंग कंप्लीट ड्रेनेज ऑब्स्ट्रक्शन। अब ऑलरेडी सिलियरी इतनी फैली हुई है, ठीक है, ये सिलियरी मसल्स ऑलरेडी इतनी फैली हुई है, अगर एट्रोपिन ले ली तो सिलियरी और फैल जाएगी, पूरा ब्लॉक कर देगा।
Complete drainage obstruction of aqueous humour a medical emergency. वो एट्रोपिन अगर गलती से खा ली तो पूरा ब्लॉक कर देता है और विद इन आवर या टू आवर हमको बहुत ज्यादा दिक्कत होने लगेगी और क्या हो जाएगा, मेडिकल इमरजेंसी की जरूरत पड़ जाती है। तो यही है glaucoma, प्रेशर का बढ़ना। क्या याद रखेंगे, एक्वस ह्यूमर बाहर नहीं निकल पाता। एक्वस ह्यूमर किससे बाहर निकलता है, कैनाल ऑफ श्लेम से। जितनी बातें बता रहा हूं उससे ज्यादा कुछ नहीं आएगा, बिल्कुल ध्यान रखें, ठीक है ना। अपना कोर्स d pharma है, बी फार्मा का कोर्स अपना नहीं है। वेरी इंपॉर्टेंट एक बात बता दूं मैं, अपना बी फार्मा का कोर्स नहीं है, बहुत डिटेल नहीं जाना हमको, बेसिक बेसिक बातें पता होनी चाहिए, ठीक है। अब इसकी बात कर लें अगर हम लोग, तो प्रेशर पड़ता है, ऑप्टिक नर्व पीछे आती है। अब ऑप्टिक नर्व के लिए, आंख के लिए क्या है, ये तो बहुत सिंपल है। अगर तुमको आंख की एनाटॉमी याद है फर्स्ट ईयर वाली तो बहुत सिंपल है, और याद नहीं है तो एक बार ही जाकर के रिवाइज कर लो, नोट्स को उठा लो अपने, फेंक तो नहीं दिए ना, <laughs> बेच दिए हो नोट्स को, हैं? अभी exit exam भी देना है। चलो आगे आते हैं, ठीक है। तो ये glaucoma का सारा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाता है। फिर हमारे पास जो क्लासिफिकेशन आता है यहाँ पर, टॉपिकल ड्रग्स फॉर glaucoma, सबसे ज्यादा टॉपिकल ड्रग्स का इस्तेमाल होता है, तो उसी का क्लासिफिकेशन यहाँ पर दे रखा है, ठीक है। कौन कौन सी ड्रग्स हैं, बीटा एड्रेनर्जिक ब्लॉकर, तो जितनी बातें बीटा एड्रेनर्जिक को लेकर के हैं वो सारी बातें यहाँ पे हम कर सकते हैं। अल्फा एड्रेनर्जिक एगोनिस्ट, जितनी बातें इसको लेकर के उतनी बातें हम यहाँ पर फार्माकोलॉजिकल एक्शन में कर सकते हैं। देन प्रोस्टाग्लैंडिन एनालॉग्स, जो प्रोस्टाग्लैंडिन के एनालॉग्स होते हैं, कार्बोनिक एनहाइड्रेस इनहिबिटर्स होते हैं, और मायोटिक्स। यहाँ पे हम लोग ध्यान रखना, glaucoma में किसका इस्तेमाल हो रहा है, मायोटिक्स का कि मीडियाटिक्स का। अब खुद समझ लो, हमको यहां पर कितना सिंपल सी बात है, अरे क्या खुल गया ये, हाँ, हमको क्या करना है, इसको कॉन्स्ट्रिक्ट करना है। अब जितना फैला देंगे तो श्लेम, ये जो कैनाल ऑफ श्लेम है ब्लॉक हो जाएगी हमारी। तो हमको क्या करना है, चीजों को सुकोड़ना है, है ना, पुतली को, यानी कि जो आयरिस को सिकोड़ के पीछे लेके जाना है। तो हम लोग यहां पर किसका इस्तेमाल करेंगे, मायोटिक्स के। तो जितनी बातें मायोटिक्स में पढ़ी थी वो बातें हम यहां लिख सकते हैं, सिंपल है, है ना। क्वेश्चन में बहुत बड़े क्वेश्चन आते नहीं है, क्वेश्चन कितने कितने नंबर के आते हैं जल्दी जल्दी बताओ, दो नंबर, तीन नंबर, पांच नंबर, पांच नंबर भी टूट के आता है, दो और तीन नंबर मिला करके। तो इसीलिए सबसे पहले तो कैटेगरी याद करेंगे पांच, एक, दो और तीन, ये हम पढ़ चुके हैं ऑलरेडी, ये दो थोड़ी सी तुम्हारे लिए नहीं है, ठीक है। इनकी ड्रग याद करोगे, मायोटिक्स में पिलोकार्पिन, फाइसोस्टिग्मिन पढ़ ही चुके हैं हम लोग, ठीक है। और ये हमारे पास क्लासिफिकेशन हमारे पास क्या हो जाएगा, तैयार हो जाएगा, ठीक है। आगे आते हैं, देन हमारे पास क्या आता है, डोज। डोज की बात करें अगर हम लोग तो देखो डोज में क्या है, टीमोलोल, लगभग ये जितनी दवाइयां हैं दिन में एक बार या दो बार के लिए होती हैं, ठीक है। तो टीमोलोल क्या है, एक ड्रॉप दिन में दो बार। बीटाक्सोलोल क्या है, फाइव परसेंट वन ड्रॉप दो बार। लीवोब्यूनोलॉल क्या है, वंस डेली डोजिंग। एक कॉमन पकड़ लो, या बारह बारह घंटे में ले रहे हो मतलब तब भी तो दिन में दो बार हो गया। तो कहीं ना कहीं क्या है, सबके लिए लगा सकते हो बीडी, सबके लिए क्या लगा दोगे? बीडी, है ना। बीडी मतलब ट्वाइस डेली, है ना, एक टीडीएस होता है दिन में तीन बार। तो ये बस याद रख लेंगे कि कौन सा कितना परसेंट है। परसेंट भूल जाओ तो मैंने कहा था एक एवरेज याद कर लो, है ना, जैसे 2.25 से 5%, अगर मान लो किसी का भूल भी गए हो तो लिख दो 0.25 से 5%, एक या दो। एग्जैक्ट डोजिंग या उसका परसेंटेज नहीं पूछेगा, ध्यान रखना, ठीक है, कि कितना परसेंट। बहुत रेयर है कि एकदम एग्जैक्ट परसेंटेज पूछ ले, ठीक है ना। आगे आते हैं फार्माकोलॉजिकल एक्शन। अब हमें पता ही है इसका काम क्या होता है। When administered in the tablet form, अगर टैबलेट फॉर्म में एडमिनिस्टर किया जाएगा इट रिड्यूसेस, ये बात चल रही है यहाँ पे टिमोलॉल की, किसकी बात चल रही है? टिमोलॉल की। टिमोलॉल अपना क्या है? टिमोलॉल अपना क्या है? टिमोलॉल अपना क्या है? बीटा एड्रेनर्जिक ब्लॉकर। तो यानी कि बीटा एड्रेनर्जिक ब्लॉकर जो जो फार्माकोलॉजिकल एक्शन देते हैं वो हम यहां लिख सकते हैं। अल्फा एड्रेनर्जिक एगोनिस्ट जो जो फार्माकोलॉजिकल एक्शन देते हैं वो हम यहां पर लिख सकते हैं। बात समझ में आ रही है? उसके अलावा मैंने टिमोलॉल का ज्यादा लिख दिया स्पेशली क्योंकि वो हमारे पास थोड़ा सा ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो देखते हैं, तो कह रहा है timolol when administered in the tablet form, अगर टैबलेट के रूप में दिया जाएगा, डायरेक्ट आंख में डालेंगे तो कोई इंडिकेशन है ही नहीं, फिर तो केवल ये वाले हैं। अगर टॉपिकल लेंगे तो हमको केवल ये लिखना है, अदरवाइज लिख सकते हो। अगर टैबलेट फॉर्म में दिया जा रहा है तो रिड्यूस कर देगा बीपी को, हार्ट रेट को एंड कार्डियक आउटपुट को, and decrease the sympathetic activity. तो सिंपैथेटिक एक्टिविटी को डिक्रीज कर रहा है तो बात ही खत्म होगी। जितनी भी सिंपैथेटिक एक्टिविटी होती है उनको सबको क्या कर दे रहा है? डिक्रीज, यानी कि डर वाली एक्टिविटी को उल्टा कर दे रहा है ये। आगे आते हैं, अब क्या है ये दूसरा काम क्या है? Reduce production of aqueous humour. अब glaucoma के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं तो एक्वस ह्यूमर के प्रोडक्शन को रिड्यूस कर देता है from the ciliary body. Obviously बात है, अभी हमने देखा था एक्वस ह्यूमर को बनाने वाले कौन होते हैं? सिलियरी बॉडी, ठीक है ना। इंक्रीज एवैक्यूएशन, एवैक्यूएशन मतलब खाली करना, aqueous humour through the trabecular meshwork. अब ट्रेबेक्युलर मैशवर्क क्या होता है अभी हम इसको देख लेते हैं। And through the uveoscleral way, यानी कि दो तरीके से एक्वस ह्यूमर को खाली करवाएगा आंख से। अब होता क्या है, ये जो कैनाल ऑफ श्लेम होता है जिससे कि हमारा एक्वस ह्यूमर बाहर निकलता है, ऐसा खुला हुआ नहीं होता है, इसके आगे एक कवरिंग होती है, ठीक है ना। ये जो कवरिंग है इसके आगे, इसको हम कहते हैं ट्रेबेकुलर मैशवर्क। ये कुछ इस टाइप से दिखाई पड़ता है। इसके अंदर ये ट्रेबेकुलर मैशवर्क, इसके अंदर तीन चार परतें होती है। एक यूवियल लेयर होती है, एक कॉर्नियोस्क्लेरल लेयर होती है, एक जस्ट्रा कैनालिकुलर लेयर होती है, फिर inner wall of Schlemm of canal एक दीवार होती है, फिर फाइनली कैनाल छेद होता है जाकर के। तो हमें इतना डिटेल नहीं जाना, सिर्फ समझाने के लिए था ट्रेबेकुलर मैशवर्क, इसीलिए से मैशवर्क का एक जाल कहा है, कई सारी चीजों से मिलकर बना हुआ है, एक जाल है ये मैशवर्क, ठीक है। तो इन सबको पार करते हुए यहां से निकलना होता है। दूसरा हमारे पास आता है जो बात बोली थी यूविया और स्क्लेरा। यूविया पढ़ा होगा तुम लोगों ने जब एनाटॉमी पढ़ी होगी, और एक होती है स्क्लेरा होती है, इन दोनों से मिलकर बनता है यूविया स्क्लेरा। एक तो कैनाल से निकलता है डायरेक्ट, और एक जो होता है हमारे पास आ, जो एक्वस ह्यूमर होता है वो डायरेक्ट यहाँ से देखो ऐसे करके ऐसे करके डायरेक्ट डायरेक्ट यहाँ से कैनाल से नहीं निकल रहा है, ये श्लेम चैनल ये है यहाँ पर, उससे नहीं निकल रहा है, डायरेक्ट स्क्लेरा यूविया को क्रॉस करता हुआ डायरेक्ट निकल रहा है। ये एक तरीका ये भी होता है, ठीक है। तो इस तरीके से दो तरीके से निकलता है, तो यही इनके क्या हो गया, फार्माकोलॉजिकल एक्शन हो जाएगा जब हम इसको क्या करेंगे, डायरेक्ट इसके ड्रॉप्स आंखों में डालेंगे। क्लियर है बातें? इंडिकेशन ऑफ glaucoma, ये मेरे ख्याल से हाँ इंडिकेशन glaucoma, इंडिकेशन ये जो दवाइयां हम लोग पढ़ रहे हैं glaucoma के लिए पढ़ रहे हैं, glaucoma खुद क्या है, एक बीमारी है, कोई ड्रग का क्लास तो है नहीं, तो ऑब्वियसली बात है glaucoma के लिए जो पढ़ रहे हैं उनका इंडिकेशन भी क्या होगा, glaucoma यानी कि ऊपर जितनी भी दवाइयां हैं वो सब किसके लिए इस्तेमाल होंगी, glaucoma के लिए इस्तेमाल होंगी। तो यहाँ पे कुछ करना ही नहीं था हमें, सिर्फ इतना ध्यान रखना है। क्वेश्चन कभी ऐसे आ जाए, बताओ name give the indication for travoprost, glaucoma आ जाएगा, एक ऑप्शन glaucoma पक्का होगा। बात समझ में आ रही है? आगे आते हैं। अब कॉन्ट्रा इंडिकेशन, कॉन्ट्रा इंडिकेशन बहुत सारे हैं जो तुम लोग को आसानी से याद हो जाए वो याद कर लोगे। और जैसे मैं पहले ही बता चुका हूं क्या कि तीन चार अच्छे से याद कर लो, है ना, जैसे कि ब्रेडिकार्डिया, एक हाइपरटेंशन है। अब यहाँ पे कुछ कुछ चीजें स्पेशल हैं, है ना। पोस्ट ऑपरेटिव इन्फ्लामेशन, ऑपरेशन के बाद अगर इन्फ्लामेशन हो गया तो इसका इस्तेमाल नहीं किया जाएगा। स्पास्टिक गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल डिस्टर्बेंस, पेट के अंदर जो स्पास्टिक डिस्टर्बेंस होते हैं, यूआइटिस, यूविया में इन्फेक्शन हो रखा है, नियोवास्कुलर glaucoma है तो इस्तेमाल नहीं करेंगे। Patient at risk for retinal detachment, जिनका रेटिना अलग हो सकता है उस केस में इस्तेमाल नहीं करेंगे। पेप्टिक अल्सर में इस्तेमाल नहीं करेंगे, ब्रेडिकार्डिया में इस्तेमाल नहीं करेंगे। इस्तेमाल नहीं करेंगे मतलब है कर सकते हैं लेकिन देखना पड़ता है पेशेंट की कंडीशन क्या, कॉन्ट्रा इंडिकेशन है, यानी कि इस्तेमाल ना करने तो बेटर है, लेकिन जरूरत पड़ेगी तो कर सकते हैं, एक अकॉर्डिंग डॉक्टर डिसाइड करता है सारी चीजें वो। हाइपोटेंशन, रिसेंट मायोकार्डियल इन्फेक्शन हुआ है किसी को, एपिलेप्सी या पार्किंसोनिज्म है तो हम इसका इस्तेमाल नहीं करते हैं। क्लियर है, बात समझ में आ गई? और ये अपना mind nurture ऐप, ठीक है ना, उम्मीद कर रहा हूं सब लोगों ने इसको डाउनलोड कर लिया होगा, एटलीस्ट परचेज नहीं किया तो कोई बात नहीं, डाउनलोड जरूर करें, ठीक है ना। इसमें काफी सारी चीजें हैं, जब इसको देखोगे समझोगे तो बातें समझ में आएंगी, और इसको क्या करो डाउनलोड कर लो, और डाउनलोड तो हो ही जाएगा, कोई बात नहीं। मेन चीज क्या होती है, रिवीजन, है ना। मैं हमेशा कहता हूं रिवाइज करोगे, देखो क्या है चीजें, थोड़ा सा बता देता हूं मैं चीजें। pharmacology जो है हमारे पास वो थोड़ी सी याद करने वाली है, और pharmacology क्या है ना, लाइव क्लास में भी मैं समझाता रहता हूं, जो बच्चे लाइव क्लास से नहीं जुड़े हुए हैं ऐप के थ्रू वो यहाँ समझें। देखो कुछ नहीं, अगर चैप्टर वन पढ़ लिया है, फिर चैप्टर टू पढ़ लिया है, तो अब टू पढ़ने के बाद एक बारी चैप्टर वन का रिवाइज होना बहुत जरूरी है। पढ़ लो एक बारी, दस पंद्रह आंख डाल करके, एक बारी नजर डाल कर उसे पढ़ डालो एक बारी, बहुत जरूरी है। स्टार्टिंग के कुछ चैप्टर इंट्रोडक्शन वाले हैं या थे तो वो थोड़े से बड़े बड़े चैप्टर है। अब देख रहे हो छोटे छोटे चैप्टर हैं, दस दस पंद्रह पंद्रह मिनट बीस बीस मिनट के लेक्चर्स हैं। शुरुआत में बच्चे लोग परेशान थे, इसलिए मैंने ज़्यादा रिप्लाई भी नहीं किया बच्चों को, क्योंकि मुझे पता था एक टाइम के बाद लेक्चर अपने आप क्या हो जाएंगे, छोटे हो जाएंगे।
तो करना क्या है, देखो रिवीजन बहुत जरूरी है। रिवीजन क्यों जरूरी है, और फर्स्ट ईयर का मैं फिर बता दूं, मैं तीन जो सब्जेक्ट है तुम्हारे पास, फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री, कॉग्नोसी और फार्मास्यूटिक्स, उनका रिवीजन करते रहना थोड़ा थोड़ा करके। क्यों? क्योंकि तुम्हारा आगे जाके उसका exit exam होगा ही होगा, ठीक है ना। तो रिवीजन करते रहें, पढ़ते रहें। देखो कुछ भी कर लो, चाहे मुझसे पढ़ लो, किसी टीचर से पढ़ लो, किसी बुक से पढ़ लो, रिवीजन नहीं होगा अगर तो कुछ नहीं कर पाओगे। समझ में चीजें आ जाएंगी, नो डाउट, मैंने पढ़ाया तुमको समझ में आया, बहुत मजा आया, लेकिन दो दिन बाद चीजें भूल जाओगे। तो रिवाइज करते रहो और पढ़ते रहो। All the best.